कि इंजिनरीं कॉलेज के उद्गाटन के अफसर पर नए भवन के उद्गाटन के अफसर पर चूंकि इंजिनरीं कॉलेज तो 2017 से चालू कर जिया गया कि अब आप देख लिए कि कितना सुंदर देखने में लग रहा है हम लोग जो कोई भी बिल्डिंग बनवा रहे हैं अब बहुत ठीक पहले देखते हों गया थाना का क्या हाल रहा था अब देखेगा थाना कैसा बनवा एक एक जगह पर अच्छी बिल्डिंग का निर्मान और उसके साथ साथ यह अभी हम लोग क्यों भुकम पुरोधी हो तो नए बिल्डिंग का निर्मान इस तरह से कर रहा है मुझे देखकर बहुत अच्छा लग रहा है आने जगों पर विजिनरीं कॉलेज के उद्गाटन में गए है तो यह कम से कम जो काम हो रहा है बहुत अच्छे दंसे काम हो रहा है आप यहां पर इस्टूडेंट्स के पढ़ने का तो इंतिजाब है अब बगल में देख लिए एक कैंटीन कोई देखेगा तो कोई कहेगा कि बड़ा अच्छा होटल है उस टाइप का ही बिल्दिंग कहेगो होटल फूर्मिया में इतना बढ़िया देखने में आपको मिलेगा एक एक चीज़ कैंटीन में कैसा बना दिया उसके अलागे होस्टल मुझे खुसी है कि आप लोगोंने गोदो सो च्छात्रों के लिए दो होस्टल का निर्मान किया है चार सो च्छात्र के लिए और एक सो पांच छात्राओं के लिए लेकिन हम फिर कहेंगे संच्या बढ़ेगी ये छात्राओं का 105 नंबर ही मत रखिए क्योंकि अब छात्र से पीछे छात्राएं नहीं है अब छात्राएं बहुत संच्या में आगे बढ़ रहे है तो ऐसा मत करिए कि 105 वहाँ पर छात्रा के लिए गर्ड स्टुडेंट्स के लिए और बिल्डिंग बनाईए जो पैसे की जरुवत होगी सरकार उपलब कराएगी अगर ये लगे कि 400 के अलावे और जरुवत है तो उसके लिए भी दिर्मान एकाज शात्रावास का और जरुवत हो वो अभी करवाईए लेकिन जल्दी से जल्दी उसका प्रस्ताव तयार करके लईए ताकि उऊसको सुकृति मिल जा है हम चाहते हैं कि जो भी इंजिनेरिंग कॉलेज में पढ़े वो कॉलेज के केंपस में रहे चात्र में यही रहे छात्राएं भी यही रहे और जितने प्रोफेसर एसिस्टेंट प्रोफेसर जो भी टीचर से वह यही रहे आन्य जो टेक्निकल लोग है लाबरेटरी में वो भी यही पर रहे जो हमारे आन्य करणी है कॉलेज को चलाने के लिए वो भी इसी कैमपस में रहे और ऐसा होने पर लोगों का मन बहुत लगेगा अभी अच्छा नहीं लेगा कि पढ़ रहे हैं इंगिनरीं कॉलेज में अब वोस्टल के बाद पूरी जगह नहीं में तो कुछ लोग बाहर रहा लॉज में तो वह हमको पसंद नहीं तो कि हम भी इनिजिनरींग कॉलेज से निकले जब नई ती में हो गया कैंडर में अगर न概 नली के सरकार में मनतरी था मेरे प्रयास बिहार कोडि़ अभी जे में पटना का था और देस्क जब 6 ओलेज थे तर आफ बनाता उसको एनाइटी में अपग्रेड करवाया था वो तो अब दूसरी स्थिती में लेकर उस समय कहां स्टूडेंस को रहने के लिए होस्टल में कहा था फस्ट येर वालों को तो कोई खास जगह ही नहीं मत किता है हमको फस्ट येर में पहला सान में पढ़े थे का साइंस क हो लेग्षाइट में पढ़े प्री साइंस कितना अजिया होस्टल था नूंटन掉 लेकिन इन इरे इन सच्वाल है तो चाहते हैं पास वहीं से किये रहते हैं कितना हानन्द आता हुए कुछे के साथ कितना अच्छा संबन दोन भी चमता है और अगर चमता का विस्तार करना पड़े विकास करना पड़े तो उसके लिए भी कोई दिक्कत नहीं हो इसलिए स्टूरेंट के होस्टल के लिए टीचर्स के लिए अधर इंपुआईज के लिए साथ के लिए एक जगर रहने का बनवा दिजे ठीक से अगर आपको लगता है कि इसमें और इतना पैसा चाहिए हम लोगो फ्लब करा दें तो कि हमारा संकल है साथ निश्यक और तरगत हम लोगों ने तैक कर लिया कि हर एक जिले में एक इंजिनरीं कॉलेज खोला जाएगा जब हम एंपी थे केंद्रे में मंत्री थे किसी भी राज्वि में जाते थे तो चाहाँ वह इंजिनरीं कॉलेज और एक रिकल्चर कॉलेज चोज अगि कहीं जाते थे दियार के लोग फो Fellows पूस्ते थे तो कॉलेज के बाहर रड़का खड़ा रहता था मिलने के लिए हम पूसते थे क्या बात है तो ड्रेन का स्टॉपज जाता था कि यहां पर स्टॉपज हो जाएगा तो हमको आगे जाने में दिक्कत नहीं होगी और वहां से अंधिहार चले जाएगा तो देखते थे हर जगा एगरी कल्चर कॉलेज हो विट्नरी कॉलेज हो इंजिनरी कॉलेज हो सब जगद आकुछ राज्य तो ऐसा था वो कहता था साथ देखिए हम तो इतना कॉलेज बना रहे हैं बिहार के लोगों को फाइदा पहुचा रहे हैं तो मुझको हसिया दी थे हमने टै किया कि हमारे हर जिले में Engineering College बनेगा और आज बहुत सारे जिलों में बन गया है जो बचे हुए जिले है वहाँ जमीन काववंटर हो गया है सारी कारवाई और इसके लिए तो केंदर में तक्निकी मालण ज्याले खोलने के लिए जो उसके लिए Institution है वहां तक application नहीं दिया जा चुका इसकी मंजूरी के लिए यह सब काम करने तब दिहार के छात्र छात्राओं को पढ़ने के लिए हर जिले में इंजिनरीं कॉलेज जब बलब्ध हो जाएगा तो बहुत कम लोग बाहर जाएगा और आप जानते हैं अब बाहर में जो बहुत सारा इंजिनरीं कॉलेज है वो बंध होने के कगार पर आ गया तो हमारी तो इच्छा यही है हर जिले में हमारा निश्चे इंजिनरीं कॉलेज की स्थापना हर जिले में पॉलिटेखनिक संस्थान की स्थापना हर जिले में महिला आईटी आई की स्थापना हर जिले में पारा मेडिकल संस्थान की स्थापना हर जिले में जी एनेम संस्थान की स्थापना हर सब्डिविजन में आईटी आई की स्थापना और एनेम स्थापना और इसके बाद हम लोगों ने जो टाय किया पांच नए मेडिकल कॉलेज और ये जो आज पूर्णिया के मेडिकल कॉलेज का सिलन्यास मानिये प्रधान मंत्री दिनी के द्वारा हुआ है बेबुस्त रहा है बरावनी के का कारिक्रम था वहीं से पूर्णिया मेडिकल कॉलेज के स्थाफ़ना के लिए हम लोगों ने 11 से ही पौल की कि हाँ पर मेडिकल कॉलेज पुलना चाहिए और अब उसका विसलन्यास हो गया तो अब तो पूर्णिया में और उसके बाद एकरिकल्चर कॉलेज कौन सा काम नहीं किया गया हार यहां के ल अब पक लोगों की भावना की जानकारी मिली और यह सब काम किया गया और पहले पुर्णिया की क्या इस्थिती रहते थी आवा गमन का साधन नहीं सबके ठीक नहीं थी अब एक एप चीज के लिए हम लोग काम करना है और अब लोगों को सुगदा देखे पुर्णिया कैसी जगह हो भी लोग पुर्णिया बहुत पहले आने से घबडाते थे अब कौन नहीं चाहता कि पुर्णिया जाए यह कितना खुबसूरत जगह कितनी ह अछ तरियाली है और कितना अच्छा अच्छी ख्येती हो रही तो हम लोग सब का दृस्टीकोन फिरेगियी पूरे भिहार का विकास और हमारा यकीन है न्याय के साथ विकास में यानि हर इलाके का विकास और समाज के हल्टत्के का विकास और उसी काम में लगे हुए जितना काम हम लोगों ने कर दिया है चाहे कोई भी छेत्र हो हर छेत्र के लिए योजनाए हम लोगों ने लागू किये साथ निश्य का कारिक्रम भूलिए हर घर नल का जल काम चल रहा है और आज जिसका हमने जिक्र किया गुर्मत्ता प्रभावित इलाके का कितने वाट का हमने जिक्र कर दिया काम शुरू हो रहा इसी प्रकार से हर घर तक पकी गली और नली का निरमान हर घर में सोचाले का निरमान पर हमारा निश्य था साथ निश्य में हर घर तक बिजली का connection और बिजली के लिए काम हुआ क्या बुरा हाल था हुम लोगों ने टेय किया था 2017 तक हर घाओं तक बिजली पहुचा देंगे और टोले कुछ बच गए अप्रील 2018 तक हर टोले तक बिजली पहुचा दी गई और हम लोगों का निरने था कि हम 2018 के 31 दिसंबर तक हर इंचुट रेक्टी के घर तक बिजली का कनेक्शन दे देंगे और मुझे खुशी है कि पिछले साल 31 दिसंबर के पहले 25 अक्टूबर तक हर इंचुट रेक्टी के घर तक बिजली का कनेक्शन दे दिया गया अब लोग आनंद में अब सबको बिजली उपलब्द हो गया पहले लोगों को बिजली नहीं थी पढ़ने के लिए भी दिक्कत थी लल्टेन धिबरी मुंबत्ती इसी के साहरे चलना पड़ता था अब बच्चा सबको लोग भर में नियंत्रित रखते थे कि रात हो गया है अंदेरा में कहीं बच्चा बाहर न जाये तो सबको कहता था बाहर मत जाओ बाहर भूत है भूत का डर दिखा के बच्चा सबको घर में रखता था अलल्टेन धिबरी के साहरे लोगों को रॉस्नी मिलती थी अब जब हर घर बिजली का कनेक्शन पहुँच गया तो भूत भ भाग गया और लड़ेन की जरूरत भी खतम हो गई अब ऐसा इसकी आगया है विहार तो हम लोग तो एक-एक काम कर रहे हैं हम कितने कामों का जिक्र करें साथ निश्चा से ले करके महिलाओं के लिए योजणा एक-एक योजणाय हम लोग ने चलाई और उसके बाद सब कुछ के बाद भी और सारा काम कर रहे हैं और अभी हाल में अभी तीन मिन पहले हम लोग ने एलान कर दिया कि अब जितने भी लोग साथ साल से अधिक उमर के हैं उनको हम ब्रिद्ध जन मानेंगे और उनको भी ब्रिद्धावस्ता पिंसर का लाग दिया जाएगा जो सीमिन थे बीपियल तक और जिसका नाम बीपियल में छूट गया वह भी बंचित रहता थे तो बहुत सारे लोग बंचित रह जाते थे लगवक 36 लाख एक अंदाज के मुताबिक लोग बंचित रह जाते थे अब हम लोगों ने तै कर दिया है कि कोई सरकारी सेवा से सेवा निवरित हुआ है और उसको पेंसन मिल रहा है उसको छोड़ करके जो भी पुरूस हो या इस्तरी साट साल की उमर उनकी हो जाएगी तो उनको पेंसन योजना का लाख दिया जाएगा और उसके लिए नई यो अब सब को पेंसन कर लाख दोनों पती पत्नी को मिल जाएगी अब घर में इज़त भी बढ़ जाएगी तो यह भी काम अभी हम लोगों ने सुरू कर दिया इसलिए एक एक काम जो आज सकता होती है उन सब चीजों पर हम लोग करते रहते और आज यहां पर मदर्षा के भी लोग बढ़े हुए हैं मैं उनको बता देना चाहता हूँ जो 1128 कोठी के मदर्षा सिक्षक हैं उनको भी साथ में वेतन का लाव हम लोग दिलवा देंगे उसके चिंता मत करिएगा और जो नियोजित सिक्षक है मदर्षा के जिनको एक बार हमने नियोजित सिक्षकों के समान वेतन देना शुरू किया उनके भी वेतन में ब्रिधिक कर दी जाएगी निश्चिन्त रहिए लेकिन मैं एक ही बात कहूँगा कि ठीक से पढ़ाईए और प्रेरिव करिए कि लड़का हो या लड़की सब पढ़े क्यूंकि पढ़ेगा तभी आगे बढ़ेगा